हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो अपनी क्लास चल रही थी अल्फ़ाबेट की, जिसकी आज तीसरी क्लास है, ठीक है। इसमें हमने कुछ क्वेश्चन किए थे, उससे आगे हम देखेंगे। अल्फ़ाबेट में एक ही चीज़ याद करने को है कि डायरेक्ट आपको क्या क्या याद होने चाहिए, नंबर याद होने चाहिए और ऑपोजिट नंबर याद होने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अल्फ़ाबेट में कुछ भी याद नहीं करना, जो क्वेश्चन अपने को बोले वो करते जाना है। पहला क्वेश्चन देखते हैं आज का, अंग्रेजी वर्णमाला में दाईं ओर से सातवें अक्षर के बाईं ओर नौवें अक्षर के दाईं ओर चौथा अक्षर कौन सा होगा? क्या दे रखा है? In English alphabet which letter will be fourth at right from ninth at left from seventh from right, ठीक है ना। अंग्रेजी वर्णमाला यानी पूरी ए से जेड तक कहां पर जाना है? दाईं ओर से सातवां। दाईं ओर से सातवां कौन सा होगा? कैसे सीखा था कि उल्टा कर दो, सात दाईं ओर से सातवां मतलब लेफ्ट ओर से कौन सा हो गया? ट्वेंटी। कैसे पता किया कि योग कितना होता है? ट्वेंटी सेवन होता है। उल्टा पूछा तो अपने क्या कर देंगे, ट्वेंटी सेवन में से माइनस कर देंगे। दोनों तरीके देखते हैं, बेसिक भी और वैसे भी। चलो देखते हैं। ए से जेड तक आपको दे रखा है अंग्रेजी वर्णमाला, ठीक है। ये पूरी की पूरी आपको क्या दे रखी है? अंग्रेजी वर्णमाला दे रखी है। कहां से जाना है? दाईं से, मतलब राइट से। कौन से अक्षर पर? सातवें पर। चलते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात, क्या आ गया अपने पास? टी आ गया। अब देखो, अगर अपने को ये सीरीज ना लिखनी पड़े, यानी टाइम को बचाना चाहे तो टाइम कैसे बचेगा कि भाई अपने को ये तो नहीं पता हो, हो सकता कि उल्टा करें सातवें पर कौन सा आएगा। तो आपको क्या करना है, ट्वेंटी सेवन में से सेवन माइनस कर दो, ठीक है ना। ट्वेंटी सेवन में से सेवन मैंने माइनस कर दिए, क्या मिल गए? ट्वेंटी मिल गए। अब देखो बीस नंबर पर अंग्रेजी वर्णमाला में क्या होता है, याद किया था स्टूडेंट कार्ड, क्या लगता है? स्टूडेंट कार्ड एस टी, कब? उन्नीस से बीस साल की उम्र में। तो क्या आ जाएगा? टी पर आ गया। यहां तक पहुंच गए। दाईं ओर से सातवें अक्षर के मतलब है, इसको मैं छोड़ दूंगा, के और से का मतलब ही था।
के बाईं ओर नौवां अक्षर, अब कहाँ चलना है? वापस बाईं ओर जाना है। कौन से अक्षर पर? नौ नंबर तक। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ और ये हो गया नौ आपका। कहाँ तक पहुँच गए? के तक पहुँच गए। नौवे अक्षर के दाईं ओर चौथा, वापस इसको छोड़ दो, कहाँ जाऊँगा? दाहिने और कौन से नंबर पर? चौथा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। क्या आंसर आ जाएगा? ओ। ओ कहीं दिख रहा है क्या? बिल्कुल दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए। <coughs> ठीक है, लेकिन आपको क्या करना है, ये अंग्रेजी वर्णमाला जो अल्फाबेट है ये आप नहीं लिखोगे, क्योंकि लिखने से क्या हो रहा है, टाइम ज्यादा लग रहा है, और टाइम की बचत इस सिलेक्शन का क्या होता है, पक्का श्योर होता है ना। तो इसको कैसे करोगे, देखो दाहिने ओर से सातवें, राइट से कौन सा है सातवां, उसके बाद है बाईं और लेफ्ट से कौन सा है नौवां, उसके बाद वापस दाईं ओर कौन सा है चौथा। ठीक है ना। अब क्या करोगे, लेफ्ट कहाँ पर है, राइट कहाँ पर है, इनको देख के आप आंसर निकाल लोगे। नौ और सात कितना होता है, सोलह। ठीक है ना, सोलह में से क्या कर दोगे, माइनस एक कर दोगे, क्योंकि सात और तीन तो क्या होता है आपके पंद्रह पर वो होता है। तीन डिजिट वाला आ जाए तो आप ऐसे करोगे, ठीक है। और अगर यहाँ पर दो बार ही पूछे लेफ्ट और राइट, फिर तो सिंपल सा है, सीधा क्या करोगे, अगर लेफ्ट राइट है तो जोड़ दोगे, और अगर लेफ्ट लेफ्ट है तो क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे। अगर राइट राइट है तो फिर क्या कर दोगे, माइनस, और राइट लेफ्ट है तो क्या कर दोगे, प्लस। यानी अगर दोनों सेम होगा तो तो क्या करोगे, माइनस करोगे, दोनों अलग है तो फिर क्या करना है अपने को, प्लस करना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्या दे रखा है, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करने पर कौन सा शब्द अंत में होगा। क्या पूछा है, अंत में क्या आएगा उसके बारे में पूछा है। देखो, which word is at last, यानी सबसे अंतिम में कौन सा शब्द आएगा, किसके अनुसार, after arranging the following according to dictionary, यानी अंग्रेजी डिक्शनरी को अगर आप देखते हो तो आपको जो चार शब्द दे रखे हैं इनमें सबसे लास्ट में क्या आएगा। तो कैसे करोगे, सबसे पहले इनके नंबर लिख लो।
S A T I N, उसके बाद क्या है? S A T I R E, उसके बाद क्या दे रखा है? S A T U R N, उसके बाद क्या दे रखा है? S A T I A T E. ये चार चीजें आपको दे रखी है, ठीक है ना। सबसे पहले पहले शब्द को देखोगे, पहला शब्द हमें क्या मिला? एस मिला, लेकिन चारों ही क्या दे रखा है आपको? एस दे रखा है, तो हम नहीं बता सकते कि सबसे पहले कौन सा आएगा। फिर देखा मैंने ए है, टी है, ए है, टी है, ए है, टी है और ए है, टी है, यानी इन तीनों वर्डों को देखने पर मुझे अभी नहीं पता चल रहा कि मैं सबसे पहले कौन सा शब्द लिखूं या सबसे लास्ट में कौन सा लिखूं। उसके बाद यहाँ चौथा शब्द देखो आई है, यहाँ भी आगे क्या है? आई है, यहाँ यू है और यहाँ आई है। अब एक दिमाग लगाना छोटी सी चीज है कि अगर इसने पूछा आपको कौन सा शब्द अंत में होगा, तो अंत में देखो आई आता है या यू आता है, यानी पहला दूसरा तीसरा तो इन तीनों में से कोई भी हो सकता है, कंफर्म नहीं है। अगर मैं पहला का पूछूं तो आगे अपने को और देखना पड़ेगा, लेकिन अंतिम तो सबको यहां से पता चल ही जाएगा कि यू वाला क्या आता है अंतिम, यानी S A T U R N. C number क्या हो जाएगा आपके सबसे लास्ट में हो जाएगा, ठीक है ना। आई बात समझ में? अगर पहला पूछे तो आप क्या करोगे, आगे वाला अक्षर को और देखोगे, एन को, ई को, ई को, लेकिन लास्ट का पूछ लिया मतलब बहुत सिंपल कर दिया, यहां तक जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। सीधा सा ऑप्शन क्या आ गया आपका, तीन नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आ गया, ठीक है। आगे देखते हैं, दिए गए शब्दों को वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित करिए और उस शब्द को बताइए जो ठीक मध्य में आता है। इस बार क्या पूछ लिया कि आपको पांच शब्द दे रखे हैं, इनमें ठीक बीच में यानी ठीक मध्य में कौन सा आएगा। पांच शब्द है, मध्य का मतलब क्या निकला कि तीसरा शब्द कौन सा होगा। कौन सा शब्द देखना है, तीसरा शब्द देखना है अपने को। तो arrange the following words in the order of the alphabet and find which will come exactly in the middle, यानी एकदम मिडल में कौन सा आएगा। वही तरीका अपने क्या कि इन सबको लिख लो। क्या क्या दे रखा है अपने को, एक दे रखा है प्लेन, दूसरा है प्लान, तीसरा है पेलेंटी, चौथा है प्लेयर, और पांचवा क्या दे रखा आपको? प्लेस। ये पांच शब्द दे रखा है। ठीक मध्य का मतलब बीच का, यानी तीसरा शब्द अपने को ज्ञात करना है। कैसे करोगे? पहले दोनों में तो P L P L P L P L और पी एल है, यानी पहले दोनों से मैं पता नहीं कर सकता कि कौन सा आएगा। उसके बाद यहां मुझे ए दे रखा है, यहां भी ए है, यहां ई है, यहां ए है, यहां ए है। इतना तो कन्फर्म हो गया कि ई वाला क्या आएगा आपके सबसे लास्ट में आएगा, क्योंकि ए और ई में अगर पूछे अल्फाबेट में पहला क्या आता है तो पहले आपको पता है क्या आएगा इसके अंदर, पहले इसके अंदर ए आएगा, उसके बाद क्या आएगा आपके ई आएगा। ठीक है, तो इसमें देखो कैसे करोगे। ए से भी नहीं पता चला, ए से नहीं चला, नहीं चला, यहां भी ए, यहां भी ए। ए के बाद यहां पर है एन, यहां पर है आपके क्या आई, आगे क्या है आपके ई वाला तो वैसे ही लास्ट में आ गया, चेक ही मत करो। ये है वाई और ये है सी। तो पहले पर आ गया ये, दूसरे पर आई वाला, तीसरा कौन सा हो गया एन वाला, तीसरा मतलब क्या हो गया आपका मिडिल, और यही आपको ज्ञात करना था। एन वाला कौन सा प्लेन, यानी ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा आपके, बिल्कुल सही हो जाएगा। आई बात समझ में? चले आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आगे देखो क्या दे रखा है, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। Arrange the following words according to the dictionary. इस बार ना लास्ट का पूछा, ना पहले का पूछा, ना मिडिल का पूछा, यानी बीच का पूछा, अरेंज पूछा आपको ना कि आप इसको अरेंज कैसे करोगे। ठीक है, अब अरेंज में भी आपको कभी आरोही क्रम में और कभी क्या पूछ सकते हैं, अवरोही क्रम में भी पूछ सकते हैं। ठीक है, तो इसमें देखो कैसे करना आपको। सबसे पहले हमने देखा I N I N I N I N I N, उसके बाद है टी आई एन टी, सब में दिख रहा है मुझे, बिल्कुल दिख रहा है। इससे क्या मैं बता सकता हूं पहले कौन सा आएगा? बिल्कुल नहीं बता सकता। क्यों? क्योंकि तीनों के तीनों सेम है। अब जब सेम है तो मैं कैसे बता सकता हूं कि भाई पहले कौन सा आएगा। अगला वर्ड देखा मैंने, इसमें है आपके आर, इसमें क्या है आपके ई है, इसमें आपके क्या वापस आर है। चौथा वर्ड देखो, इसमें आपके ई है और इसमें आपके क्या है आर है। यानी ये पता चल गया कि इस वाले में से या इसमें से कोई पहले और दूसरे नंबर पर आएगा। ठीक है ना, पहला और दूसरा किसमें से आएगा, इसमें से ही आएगा।
टी के बाद यहाँ आर है, टी के बाद यहाँ ई है, I N T के बाद आर है, I N T के बाद ई है और I N T के बाद आर है। अब ई में भी पहला कौन सा आएगा? ई के बाद क्या है? आर है। ई के बाद है आपका आर। इसमें ई के बाद क्या है? ई है। ई के बाद इसमें भी क्या आपके आर है, अभी भी नहीं पता चला। आर के बाद इसमें वी है, लेकिन इसमें क्या है? आर के बाद आर है। तो आर पहले आता है कि वी? आर 18 पर, वी कितने पर होता है? यू वी याद करो 22 पर, यानी ये वाला आ गया आपका क्या? पहले पर, मतलब कौन सा? चौथे पर। ये आ गया पहले पर, तो ये कंफर्म हो गया कौन से पर आ गया? दूसरे पर। यानी आपका जो चौथा है वो तो आ गया पहले पर, चार, और उसके बाद होना चाहिए कौन सा आपका? दो नंबर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखो आगे क्या आएगा, तीसरे नंबर पर देखते हैं क्या हो सकता है। ये वाला हो गया I N T E R, I N T E R, उसके बाद वी था, इसमें आर था, ये कंप्लीट हो गया। अब आओ पहले, तीसरे और पांचवा में देखते हैं। टी के बाद इसमें था आर, इसमें भी आर और इसमें भी आर, नहीं पता चल रहा। आर के बाद यहां पर क्या दे रखा है आपको? आई दे रखा है। यहां आर के बाद क्या दे रखा है? वी दे रखा है। और यहां आर के बाद क्या है? ए दे रखा है। मतलब दो नंबर ये हो गया, तीन नंबर ए वाला हो जाएगा, चार नंबर कौन सा हो जाएगा आपका? ये वाला, और पांच नंबर ये तीन नंबर रह गया ना, I N, उसके बाद टी आर, उसके बाद क्या है? टी आर के बाद यहां तो आई था, यहां ए है, यहां भी ए है, ए के बाद एन है, तो तीन नंबर कौन सा हो गया? एन वाला। चार नंबर कौन सा हो गया? ये वाला। और पांच नंबर आपका कौन सा हो गया? ये वाला। उसने पूछा है क्रम बताओ, तो क्रम कैसे बताओगे? एक नंबर यानी चार नंबर वाला, उसके बाद दो नंबर वाला कौन सा हो जाएगा? बी, दो नंबर वाला। उसके बाद तीन नंबर कौन सा हो जाएगा? तीन ही हो जाएगा। उसके बाद आपके चार नंबर वाला कौन सा हो जाएगा? जो पांच में था वो हो जाएगा। और पांच नंबर क्या हो जाएगा? जो एक में था ये हो जाएगा। चार दो तीन पांच एक, ये है इसका सही क्रम, ठीक है ना। तो आपका इसमें क्या आ जाएगा? चार दो तीन पांच एक क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला देखो, अगला आपको क्या दे रखा है, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। Arrange the following words according to the dictionary. यानी आपको पांच शब्द दे रखे हैं, इन पांचों शब्द से आपको ये देखना है कि पहले पर कौन सा आएगा, दूसरे पर कौन सा आएगा, तीसरे पर कौन सा आएगा, ठीक है ना। इनका क्रम देखते हैं। तो सबसे पहले शब्द लिख लो आप, क्या क्या दे रखा है। I N V E N T O R Y, उसके बाद है I N V O L U N T A R Y, उसके बाद है I N V I S I B L E invisible, उसके बाद है I N V A R I A B L E, और उसके बाद क्या आपका I N V E S T I investigate. ये आपको पांच शब्द दे रखे हैं, स्पेलिंग देख लेना सबकी, ठीक है ना। तो इसने बोला है अरेंज करना है अपने को शब्दकोश के अनुसार, बिल्कुल करते हैं। I N V E N T O R Y, I N V O L U N T A R Y, I N V I S I B L E, I N V A R I A B L E, और लास्ट में दे रखा है I N V E S T I G A T investigate, ठीक है ना। तो देखो I N we दे रखा है तीन शब्द है, इसमें भी I N V, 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 नहीं पता चल रहा। चौथा शब्द इसमें है ई, इसमें है आपके ओ, इसमें है आपके आई, इसमें है ए और इसमें है ई। यानी सबसे पहला शब्द कौन सा आ जाएगा, ए वाला आ जाएगा। ए वाला कौन सा है, चार नंबर का, यानी चार नंबर सबसे पहला शब्द हो गया। ये वाला ऑप्शन हट गया अपने आप। चार के बाद देखो कौन सा आएगा, ए के बाद आता है ई, लेकिन ई यहां भी है और यहां भी है, तो मैं ई कौन सा करूं। ई के बाद है एन, इसमें ई के बाद है एस, एन पहले आता है कि एस, एन आता है, बिल्कुल आता है, तो दो नंबर ये हो गया, कौन सा, पहला वाला, यानी फोर वन। तीसरे नंबर पर क्या रह गया आपका, फाइव रह गया, ठीक है। आई पहले आता है कि ओ, तो आपको पता है आई वाला यानी तीन नंबर वाला पहले आएगा, ओ यानी दो नंबर वाला बाद में। तो four one five three two इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। सीधा अपने को क्या करना है, क्रम में लिखना है और कुछ भी नहीं करना।
आगे देखो, नीचे दिए गए विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द से बन सकता है। Select the words from the following options which can be formed by the given word. यानी एक शब्द आपको दे रखा है, अपने को बस ये देखना है कि जो ऑप्शन दे रखे हैं उस ऑप्शन के प्रत्येक वर्ड या ये बोल सकते हैं शब्द में एक एक अक्षर हो वो ऊपर वाले में होना चाहिए। बन सकता है, इसमें ये बोला हुआ है ना, बन सकता है, फॉर्मेट कैन बी फॉर्म्ड पूछा है। तो अगर ये वाले जो आपके पांच पांच वर्ड सब में दे रखे हैं ये सारे के सारे ऊपर वाले में है तो फिर वो बन सकता है, अगर ऊपर वाले में नहीं है तो वो नहीं बन सकता। और ये दो ही टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं, एक तो बन सकता है, एक नहीं बन सकता। तो देखो बी है, क्या ऊपर वाले में ओ कहीं है क्या? बिल्कुल नहीं है, तो क्या बन सकता है? नहीं बन सकता। ओ कहां से लेके आऊं, ठीक है ना। बात वही है कि भाई आपके पास चालीस हजार ईंटें हैं मकान बनाने के लिए, इतनी ही आप क्या है लेके आ सके कहीं से, और आपको ईंटें मिल ही नहीं रही। बात आती है कि आपने मकान बना रहे हो और उसने ठेकेदार ने बोला कि इसमें तो पैंतालीस हजार ईंटें लगेगी, तो क्या ये मकान बन सकता है पैंतालीस हजार वाला? नहीं बन सकता। वही चीज इसमें जब शब्द है नहीं तो मैं कहां से लेके आऊंगा, तो नहीं बन सकता बिल्कुल। अब देखो एम है, ई है, टी है, ए है, लेकिन एल, एल भी है, यानी मेटल वाला शब्द आपका बन सकता है। सिक्स, सिक्स में कौन सा हो जाएगा? जो मेटल दे रखा है वो वाला शब्द आपका बन सकता है। आगे चेक और कर लो शेप का, एस कहीं दिख रहा है क्या? बिल्कुल है। एच है क्या? बिल्कुल है। ए है क्या? बिल्कुल है। पी है क्या? नहीं है। पी नहीं है तो नहीं बन सकता। इसमें देखो सी कहीं पर है क्या? नहीं है तो नहीं बन सकता। तो कौन सा बन सकता है? ओनली बी नंबर, यानी मेटल शब्द है जो आपका बनाया जा सकता है। ठीक है, आगे देखो, निम्न प्रश्नों में एक शब्द दिया गया है, ये एक शब्द दिया गया है, ठीक है, उसके बाद चार विकल्प दिए गए हैं। A word is given in each of the following questions, then four options are given below each words, दे रखा है बिल्कुल। इन विकल्पों में से एक शब्द ऐसा है जिसे दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। पीछे वाले लास्ट वाले क्वेश्चन में था बनाया जा सकता है, इसमें पूछ लिया नहीं बनाया जा सकता। One of the option is a word which can not be made using the letters of the given word, ठीक है ना।
आइडेंटिफाई दैट ऑप्शंस, क्या करना है? उस विकल्प को पहचानना है या ज्ञात करना है। शब्द दे रखा है रिकमेंडेशंस, ठीक है ना। अब देखो सबसे पहले इसने बोला नहीं बनाया जा सकता। इसमें देखो एन है, ए भी है, टी आई एन भी है, बिल्कुल बनाया जा सकता है, ठीक है। दूसरा देखो सी ओ, ये रहा, डबल एम भी है, ई भी है, एन भी है, टी भी है, ये भी बनाया जा सकता है। यहां देखो कॉमन सी और डबल एम, सी और डबल एम तो बिल्कुल है, ए भी है और एन भी है, तो कौन सा नहीं बनाया जा सकता? चौथा। क्यों नहीं बनाया जा सकता? क्योंकि एस हमें क्या दे रखा है? एक्स्ट्रा दे रखा है, एस एक्स्ट्रा है, इसलिए ये शब्द अपने नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका? अगर आपको पूछे सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आगे। देखो निम्न प्रश्नों में एक शब्द दिया गया है, a word is given in each of the following questions. उसके बाद चार विकल्प दिए गए हैं। क्या बोल रहा है? Then four options are given below each words, यानी प्रत्येक शब्द के लिए कितने ऑप्शन दे रखे हैं आपको? चार ऑप्शन दे रखे हैं। इन विकल्पों में से एक शब्द ऐसा है जिसे दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। अपने को उस विकल्प को क्या करना है? ज्ञात करना है, फाइंड करना है। One of the options is a word which can not be made using the letters of the given word. Identify that options, यानी ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो हम प्रयोग करके नहीं बना सकते, कैन नॉट बी मेड, ठीक है। नहीं वाला क्वेश्चन दे रखा है आपका, नहीं वाला आप देखो कैसे करोगे। इसमें देखो O R N A M E N T, O है क्या? बिल्कुल है, आर, आर भी है, एन भी है, ए भी है, उसके बाद एम भी है, ई भी है, एन भी है और टी भी है। पहला वाला शब्द बिल्कुल बनाया जा सकता है। आगे चलो, आई दे रखा है, जी भी है, एन भी है, आई दो बार है, बिल्कुल है, टी भी है और ई भी है, यानी ये भी बनाया जा सकता है, ये भी बनाया जा सकता है। तीसरा देखते हैं, N I T E R, N I T E R बिल्कुल बनाया जा सकता है। चौथा देखो, एन है क्या? बिल्कुल है, A T I O N, A L, L कहीं दिख रहा है क्या? बिल्कुल नहीं दिख रहा। नेशनल, यानी ये नहीं बनाया जा सकता। तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? डी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। डी नंबर क्या है? नहीं बनाया जा सकता। चले आगे नेक्स्ट देखते हैं।
आगे आपको दे रखा है निम्न प्रश्नों में एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार विकल्प दिए गए हैं। A word is given in each of the following questions, then four options are given below each word. इन विकल्पों में आपको क्या करना है, एक शब्द ऐसा है जिसे दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता, वो आपको देखना, उस विकल्प को क्या करना है, ज्ञात करना है। One of the options is a word which can not be made using the letters of the given word, identify that options, यानी ऐसा कौन सा ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, अब देखो T I N G L E बिल्कुल बनाया जा सकता है। दूसरा क्या है, जी है क्या अपने पास, ई भी है, एन भी है, टी भी है, एल भी है और ई भी है, जेंटल ये भी बनाया जा सकता है। तीसरा देखो N E G L, N E G L ये आपको दे रखा है। उसके अलावा ई सी टी है क्या, ई सी टी बिल्कुल है, बनाया जा सकता है तीसरा भी। चौथा देखो फिर टी आई बिल्कुल है, डबल एल है क्या, बिल्कुल है, ए है क्या, ए मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहा, यानी कौन सा नहीं बनाया जा सकता, डी नंबर वाला ऑप्शन, क्योंकि जो इसमें ए दे रखा है वो आपके ए क्वेश्चन में नहीं है। मेन जो शब्द दे रखा है उसके अंदर ए मिस है, इसलिए ए के ए वाला नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आगे दे रखा है निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। ठीक है ना, क्या बोला है, नहीं बनाया जा सकता, कैन नॉट बी फॉर्म। कौन सा शब्द हो जाएगा देखते हैं। Select a word from the options given below which can not be formed using the letters of the given words, यानी जो शब्द आपको दे रखा है उसको देखना है कि इनमें से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता, कौन से में एक्स्ट्रा वर्ड आ रहे हैं वो पहचानना है। ठीक है, E double S E N C E पहले में बिल्कुल बनाया जा सकता है क्योंकि इसमें सारे के सारे शब्द आपको दे रखे हैं। दूसरा देखो E N क्या क्या है? ई है, एन है, उसके बाद टी आई सी ई, ये भी बिल्कुल बनाया जा सकता है। उसके बाद है एस ई क्यू बिल्कुल दे रखा है, यू आई एन बिल्कुल दे रखा है। लास्ट वाला है क्यूसन, क्यू यू ई, उसके बाद है एस, उसके बाद है टी, उसके बाद है आई, उसके बाद है ओ। ओ कहीं दिख रहा है क्या आपको? बिल्कुल नहीं दिख रहा, यानी ये वाला शब्द आपको नहीं दिख रहा, इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी नंबर शब्द है जो नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, डी नंबर शब्द को हम नहीं बना सकते हैं। चलो नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। Select a word from the options given below which can not be formed using the letters of the given word. यानी E S T R A N G E, इसमें से कौन सा शब्द ऐसा नहीं है जो इसके अंदर तो नहीं है लेकिन ऑप्शन में कहीं ना कहीं आपको मिल रहा है। तो आपको क्या करना है, पूछा है कि नहीं बनाया जा सकता, तो इसमें चेक करोगे आप कैसे कि ऐसा कौन सा शब्द आ रहा है। नहीं कहा गया कैन नॉट बी फॉर्म, ठीक है ना, कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता। चेक करते हैं, जी है क्या पहले में? बिल्कुल है। ई भी है क्या? बिल्कुल है। एन है क्या? बिल्कुल है। ई दो बार है, बिल्कुल है। आर ए टी ई, अब देखो इसमें नया टाइप का क्या आया। इसके अंदर आपको ई कितने दिखाई दे रहे हैं? इसके अंदर मुझे ई दो ही दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना। लेकिन जो शब्द है जेनरेट, इसमें क्या किया है उसने, तीन ई दे दिए, एक दो और तीन, लेकिन यहाँ तो दो ई है। भाई बात ये हो गई कि अगर आपको मकान में दो पिल्लर की जरूरत, दो ही पिल्लर है और आपको बनाने हैं तीन, तो तीसरा कहाँ से लेके आओगे? तो ये चीज नहीं देखोगे कि ई तो है ना आ रहा है, ई भी कितनी बार आ रहा है वो भी चेक करना है। इसमें ई तीन बार चाहिए, इसमें अपने दो ही बार है, तो कौन सा हो जाएगा? पहला ही ऑप्शन ये सही हो जाएगा, यानी पहला वाला ऑप्शन हम नहीं बना सकते। कौन सा हो जाएगा? पहले वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आगे क्या दे रखा आपको कि निम्नलिखित विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। Select a word from the options given below which can not be formed using the letters of the given words. ठीक है ना, इसके बारे में आपको देखना है। कैटरिंग का दे रखा है C A T E R I N G. करना क्या है, अपने को एक ही चीज करना है, सिर्फ मिलान करनी है, ठीक है ना, और इसमें कुछ करना ही नहीं है। मिलान करोगे तो आपको अपने आप आंसर मिल जाएगा। तो देखो इसमें मिलान किया मैंने, पहला वाला देखता हूं, क्या ए है क्या ऊपर, बिल्कुल है। आर है क्या, बिल्कुल है। जी भी है क्या, बिल्कुल है। ई भी है, एन भी है, टी भी है, आई भी है और सी भी है। यानी सारे के सारे शब्द मुझे मिल रहे हैं, मतलब ये सब तो मैं बना सकता हूँ। मुझे चाहिए नहीं बना सकता, कैन नॉट बी फॉर्म, वो वाला शब्द चाहिए। दूसरा चेक करते हैं, सी आर, सी आर बिल्कुल है, ई भी है, ए भी है, टी आई एन जी बिल्कुल है, दोनों के दोनों यानी सारे के सारे वर्ड मुझे मिल रहे हैं। फिर आगे चलते हैं तो मैंने देखा R E T I, R E T I बिल्कुल आ गया। उसके बाद यहाँ मुझे एक आर दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ कितने आर आगे, दो आर आगे, मतलब ये शब्द मैं बना सकता हूँ क्या, बिल्कुल नहीं बना सकता। बात वही है कि एक आर कहाँ से लेके आऊं, ठीक है ना। तो ये आंसर क्या हो जाएगा इसका, सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो इस शब्द में, इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है, ढंग से पहले क्वेश्चन को एक बार पढ़ना है फिर उसका आंसर देना है ना। एक एक जो लाइन है उसमें क्या आपका आंसर छुपा हुआ मिल सकता है कहीं भी। <laughs> शब्द दे रखा है रेस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है ना, के दूसरे, सातवें, दसवें व तेरहवें अक्षर से किसी अर्थपूर्ण शब्द का निर्माण संभव हो। उसने दे रखा है if a meaningful word is possible from the कौन कौन सा, सेकंड, सेवंथ, टेंथ और थर्टीन। सेकंड पर क्या है देखो, ई है आपका, क्या है, ई है। उसके बाद है सेवंथ पर देखो एक, दो, तीन, चार, नंबर लगा लो सबके ताकि कोई दिक्कत ना हो।
ठीक है ना। सेवंथ पर कौन सा दे रखा है आपको? एस दे रखा है। टेंथ पर कौन सा दे रखा है? आई दे रखा है। और थर्टीन पर कौन सा दे रखा है? टी दे रखा है। अब उसने बोला है, क्या बोला है देखो, इस शब्द के तीसरे अक्षर को अपने उत्तर के रूप में लिखिए। अगर जो आपने चार वर्ड लिए हैं उनमें से कोई भी अर्थपूर्ण शब्द बना सकते हो, कौन सा भी बनाओ, एक होना चाहिए, दो हो, तीन हो, कितना ही हो, कोई आपकी मर्जी। लेकिन अगर कोई अर्थपूर्ण शब्द बन सकता है तो उस अर्थपूर्ण शब्द का जो मतलब मीनिंग है उसका तीसरा अक्षर क्या हो जाएगा आपका? आंसर हो जाएगा। Letters of the words responsibility, then find the third letter of that word as you answer हो जाएगा। या फिर क्या हो सकता है, यदि एक से अधिक शब्दों का निर्माण संभव हो। अब इसके लिए आपको इंग्लिश वोकेब बहुत अच्छी होनी चाहिए। इंग्लिश वोकेब का मतलब है कि इंग्लिश में आपको वर्ड मीनिंग पता होना चाहिए, तभी इस टाइप के क्वेश्चन आप कर सकते हो, ठीक है ना। वैसे इसमें सिंपल पूछते हैं, ज्यादा हाई लेवल के नहीं पूछते। वही वर्ड आपको पूछा जाएगा जो आप डेली लगभग यूज करते हो, ठीक है। तो एक से अधिक शब्दों का निर्माण संभव हो तो उत्तर आपको क्या देना है? एम देना है। क्या देना है? If such a word is not possible then answer X, if more than one such words are possible then answer M हो जाएगा। यदि एक भी शब्द का निर्माण संभव नहीं है तो एक्स दो। सीधी सी बात है, इस क्वेश्चन में क्या पूछा है कि एक अर्थ बन रहा है, एक मीनिंग है, तो उत्तर आप उस मीनिंग का तीसरा अक्षर दोगे। एक से ज्यादा है तो एम दोगे और एक भी नहीं है तो एक्स दोगे। अब इंग्लिश वोकेब अच्छी होनी चाहिए। ई एस आई टी से कोई मीनिंगफुल वर्ड बनता है क्या, ये देखना आपको। अर्थपूर्ण शब्द कोई बनता है क्या, ई एस आई टी, तो इससे एक ही शब्द बनता है, कौन सा? साइट। सुना है ना नाम सबने, साइट, साइट पर जाना। <laughs> तो क्या शब्द बन जाएगा? एस आई टी ई। और उसने बोला एक ही शब्द बन रहा है, बिल्कुल एक बन रहा है, तो उसका तीसरा शब्द कौन सा है? टी है, वही आपका क्या हो जाएगा इसके अंदर आंसर हो जाएगा। तीसरे नंबर वाला ही क्या हो जाएगा आपका, इसका सही आंसर हो जाएगा। चले आगे नेक्स्ट देखते हैं। शब्द वंडरफुल के सभी स्वरों को पहले वर्णमाला क्रमानुसार रखा जाए, फिर सभी व्यंजनों को वर्णमाला क्रमानुसार रखा जाए। क्या बोल रहा है? If all the vowels from the words wonderful are arranged in the sequence of the alphabet, then all the consonant are arranged in the sequence of the alphabet.
क्वेश्चन का कहने का मतलब यह है कि सबसे पहले जितने स्वर है उनके उनको आगे लिखोगे, और लिखोगे कैसे? अल्फाबेट क्रम में। जैसे मुझे तीन स्वर मिल गए, मान लो ए ई आई, तो मैं सबसे पहले ए लिखूंगा, फिर आई लिखूंगा, फिर आई लिखूंगा। पहले स्वर का काम कंप्लीट होने के बाद आप कहाँ आओगे? कॉन्सोनेंट यानी व्यंजन में आओगे। उसका भी तरीका यही है, कौन सा? कि सबसे पहले अल्फाबेट में पहले आता है उसको लिखो, उसके बाद बाद में आता है उसको लिखो, ठीक है ना। अंत में सभी स्वरों को अंग्रेजी वर्णमाला के पिछले अक्षर से तथा सभी व्यंजनों को अगले अक्षर से बदल दिया जाए तो बाईं ओर से पांचवा शब्द क्या होगा? कौन सा शब्द देखना आपको? बाईं ओर से पांचवा शब्द क्या होगा वो आपको पता करना है, ठीक है। Sequence of the alphabet and then if each vowels is changed with the preceding letters, यानी पीछे वाले of the alphabet, each consonant is changed with the next letter in the alphabet. आपको बताना क्या है, which will be the fifth letter from left. तो आप सबसे पहले ये देखो कि वंडरफुल में स्वर कौन कौन से है। तो मैंने देखा एक तो है ओ, एक मिल गया मुझे ई, एक मुझे मिल गया यू। इनमें भी सबसे पहले आता है आपका ई, उसके बाद ओ, उसके बाद यू आता है। अब मुझे क्या बचा, एक तो W N D R F L, तो उसमें सबसे पहले डी आएगा। डी के बाद क्या आता है भाई, इसमें देखो डी ई एफ है ना, एफ आता है। एफ के बाद देखो जी एच कहीं है क्या, नहीं है। जी एच आई भी नहीं है, जे भी नहीं है, के भी नहीं है, एल है, एल कर दिया। एल के बाद क्या आ जाएगा, एम है क्या, नहीं है, एन है, एन आ गया। O P Q R, R आ गया, एस टी यू आ गया, V W X Y Z. सब देखो पूरे हो गए क्या, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये भी कितने, तीन तीन छः तीन नौ। यू दो बार आ गया ना, यू तो किस में आ गया आपके, व्यंजन में आ गया, तो क्या बच गया, डब्लू बच गया। हो गए पूरे शब्द। अब बोला क्या उसने, अंग्रेजी वर्णमाला के पिछले अक्षर से किसको चेंज करना है, स्वर को। ई पांच पर, चार पर क्या होता है, डी। ओ पंद्रह पर, चौदह पर क्या होता है, एन। यू इक्कीस पर, बीस पर क्या होता है, टी। बिल्कुल चेंज कर दिया। और जो व्यंजन दे रखा है उनको आगे वाले से चेंज करेंगे। कैसे, डी के बाद ई आ गया, F G H I J K L का एम, एन का ओ, आर कितने पर? अट्ठारह पर, उन्नीस पर एस और डब्ल्यू का एक्स, ये हो गया। पूछा कौन सा है? बाईं ओर से पांचवा, तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, क्या शब्द आ गया? जी कहीं आपको दिख रहा है क्या? बिल्कुल दिख रहा है। कौन से में? ऑप्शन नंबर ए में ही क्या दिख रहा है आपको? जी दिख रहा है। तो चौदह में क्या आ गया? ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो गया। चलें आगे, नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्न में एक श्रृंखला में आसन्न अक्षरों के बीच अक्षरों की बढ़ती हुई संख्या छोड़ी गई है। निम्नलिखित में से कौन सी श्रृंखला इस नियम का पालन करती है? In the following question the increasing number is left between the letters exist in the series, which of the following series follows this rule? Question के कहने का मतलब ये है कि जो आपको शब्द दे रखे हैं, ठीक है ना, उनमें दो वर्ड के बीच में जितनी वर्ड छोड़े गए हैं, जैसे मैंने बोला बी और जी के बीच में कितना होता है, आप बोलोगे सी होता है, डी होता है, ई होता है, एफ होता है, चार होता है। तो अब अगर मैं जी एम में जाऊंगा तो मुझे चार से पांच मिलने चाहिए, एम टी में पांच से छह मिलने चाहिए, टी ए में छह से सात। हो सकता है चार से छह मिल जाए, फिर नौ मिल जाए, फिर तेरह मिल जाए, लेकिन बढ़ता हुआ क्रम मिलना चाहिए, ठीक है ना। बढ़ता हुआ क्रम कैसे ज्ञात करोगे? जब आपको इनकी नंबरिंग पता है। देख लो नंबरिंग, बी होता है दो पर, ये होता है सात पर, ये होता है तेरह पर, ये होता है बीस पर, ये होता है एक पर। दो और सात के बीच में अंतर आप बोलोगे पांच का, पांच का नहीं होगा ना, कि भाई बी है सी डी ई एफ चार का। तेरह और सात में कितने का हो जाएगा? पांच का। तेरह और बीस में कितने का हो जाएगा? छह का। और बीस और एक में कितने का हो जाएगा? छह का या पांच का। तो क्या ये आंसर हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि मुझे बढ़ते हुए क्रम चाहिए, ठीक है ना। बढ़ते हुए क्रम मुझे नहीं मिला। बीस और एक में कितने का फर्क? छह। बढ़ता हुआ कहाँ मिल रहा है? नहीं मिल रहा। यहां देखो ये हो गया दो सात तेरह, एस कितने पर? उन्नीस पर, ये हो गया छब्बीस पर। इनके बीच चार का अंतर, इसके बीच पांच का अंतर, इसके बीच छह का मतलब पांच का, ये भी नहीं होगा। बढ़ता हुआ क्रम चाहिए मुझे ना। आगे देखो ये आपका कितने पर? दो पर, सात पर, तेरह पर, टी आपका हो गया बीस पर, बी आपका कितना हो गया? वैसे दो पर होता है लेकिन यहाँ छब्बीस दो अट्ठाईस मान लो। कितने का फर्क है? चार का, इसमें पांच का, इसमें छह का, इसमें सात का। क्या बढ़ता हुआ क्रम है? बिल्कुल है। तो आंसर नंबर सी आपका क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
आगे देखो, निम्नलिखित प्रश्न में एक श्रृंखला के निकटवर्ती अक्षरों के बीच छुटे हुए अक्षर पीछे की ओर से क्रमशः एक एक बढ़ते जा रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सी श्रृंखला इस नियम का पालन नहीं करती? In the following question the letters left in the series between the nearest letters are increasing gradually, which of the following series follows this rule? पिछला क्वेश्चन जो किया सेम टू सेम ही वो हो गया। इसमें भी आपको क्या बताना है कि ऐसा कौन सा शब्द है जो लगातार क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है, एक एक बढ़ते हुए जा रहे हैं। तो उसके लिए करोगे कैसे, एक ही चीज पता है, सबके नंबरिंग लिख लो, ठीक है ना। सबके नंबरिंग लिखा मैंने, ओ का पंद्रह, एन का चौदह, बढ़ा या घटा, ये तो अपने आप ही कम हो गया, नहीं हो सकता, ठीक है ना। एक एक कम होना चाहिए, घटता क्रम ही है, पीछे की ओर से बढ़ाना है, ठीक है। तो बिल्कुल देखो पंद्रह, चौदह, बारह, ग्यारह और दस, इसका तो ये मिल गया। इसमें मान लिया एक बढ़ रहा है इसमें भी, लेकिन यहाँ आपके क्या आ गया, फर्क हो गया, या बोल सकते हैं चौदह से पंद्रह, बीच में कहाँ मिला, कुछ नहीं मिला। यहाँ देखो ये हो गया पंद्रह, ये हो गया तेरह, ये हो गया दस, ये हो गया आपका एफ कितने पर होता है फिक्स, और ये हो गया एक। क्या इसमें बढ़ता हुआ क्रम जा रहा है? बिल्कुल जा रहा है, लेकिन इसने क्या बोला था, किस क्रम में होना चाहिए आपके, वन बाई वन क्रम में होना चाहिए। अब ये देखो पंद्रह नौ सात चार तीन नहीं हो रहा, इसमें देखो पंद्रह तेरह ग्यारह नौ सात, सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह, ये वाला पीछे की ओर से क्रमशः एक एक बढ़ते हुए जाना चाहिए ना, पीछे की ओर से एक एक। तो इसमें देखो कितने का था, एक का था, फिर दो का था, फिर एक का, फिर तीन का, ठीक है ना। तो बढ़ते हुए कौन से में जाएगा, इसमें सोलो में लास्ट वाला जो आपका ऑप्शन दे रखा है उसमें क्या हो जाएगा, बढ़ता हुआ क्रम चल रहा है, सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आज की क्लास में हम इतना ही करेंगे, कल मिलेंगे इसी टॉपिक के साथ, तब तक धन्यवाद।